नमस्कार दोस्तों, ये ग्यारह बज गए हैं फ़िलहाल और ये ड्यूरिंग मार्केट live update है। Nifty <clears throat> आपका ग्रीन कैंडल, इसको छोड़िए, कैंडल कौन सी है, इस, इस चैनल का तो सबसे पहले इसने ब्रेकडाउन दिया है। ये जो चैनल यहाँ पे आपको दिख रहा है, इस चैनल का इसने ब्रेकडाउन दिया है। तो दो तरीके, कल मैं वीडियो बना नहीं पाया, तो दो तरीके से इस वीडियो को समझिएगा, ठीक है। सबसे पहला, जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे है, कहाँ 850, ठीक है, मोटा मोटा राउंड फिगर आप 850 ही याद रखिए, ठीक है, 850 मार्केट वीक है, ठीक है, मार्केट क्या है, वीक है। हाँ, थोड़ा सा इस तरफ इसको सपोर्ट मिलेगा, ये जो 21,700 से लेके 750, ये यहाँ पे आपको काफ़ी सारी कैंडल दिख रही होंगी जहाँ पे इसने ये है, तो 700 के आसपास, 700 से 750 के आसपास ज़रूर नीचे से आके ऊपर पुल बैक करेगा, ठीक है। पर 850 के नीचे है तो ये सेल का ही घोड़ा है, 850 के नीचे, ठीक है। दूसरा, अब इसको नियम कायदे से इस चैनल की जितनी ब्रेथ है, है ना, उतना नीचे इसको यहाँ से टारगेट भी देना चाहिए। तो चैनल की ब्रेथ एक बार हमने पहले भी निकाली थी, निकाल लेते हैं हम, ये निकलेगी आपकी <clears throat> मोटा मोटा, ये इसने यहाँ से अगर ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है, तो 21,400 तक के टारगेट इसमें ओपन होते हैं, 450 तक के एटलीस्ट इसको 450 तक एक बार आना चाहिए पोजिशनल बेसिस। तो यहाँ पे दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक्स जो पुट के प्रीमियम है, जो मतलब प्रीमियम कॉल पुट जो भी है, अब वो इतने तेज़ी से बढ़ नहीं रहे, ठीक है, इतने तेज़ी से बढ़ नहीं रहे, ठीक है। तो 850 के आसपास से आप सेल करिए, अगर 850 के ऊपर निकल जाता है, ठीक है, तो भैया सेल का कोई व्यू नहीं है, फिर समझ लीजिए फिर एक दिन की चांदनी थी बियर्स के लिए, अब फिर मार्केट ऊपर है, ठीक है। हाँ, तेज़ी नहीं करनी है, तेज़ी नहीं करनी है 850 के ऊपर निकलने से, बट सेल से निकल जाना है, that is the most important thing so far, ठीक है। अब तेज़ी कब करनी है, जब ये 910 के ऊपर निकल जाएगा, ठीक है, कितना, 910 के ऊपर निकल जाएगा, 910 या 925 ट्रिगर हो जाएगा, आप तब कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ से एसएल रखिएगा 900 का, 925 के ट्रिगर होने पे तेज़ी करिए, एसएल रखिए 900 का। इंट्राडे में आपको 50 60 70 पॉइंट मिल जाएंगे, एग्जिट उतना ही लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना, ठीक है, उतनी तो उतने पॉइंट आपको मिल जाएंगे। फिलहाल जब तक 850 के नीचे है इसको आप 850 के आसपास से सेल करिए, ठीक है। मतलब 820 दिखता है तो सेल करिए, 825 दिखता है तो सेल करिए, 850 के ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। और नीचे की तरफ 750 के पास पास आता है, एग्जिट मार दीजिए। फिर सेल आपका भैया 675 के नीचे है फिर, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर मैं आपको वीकली चार्ट दिखाऊं तो आपको समझ में आएगा। अब ये डंडे हटाता हूँ। ये, ये वाली लाइन देखिए जहाँ मैं रखूँगा यहाँ, ठीक है। इस जगह कितनी कैंडल का खेला है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस ही है ना। तो 700 से लेके 750 बहुत बढ़िया सपोर्ट का लेवल है। इतनी आसानी से मतलब एक बार में जाएगा नहीं, वहाँ से पुल बैक जरूर आएगा। हाँ, 850 के जब तक नीचे Nifty है भैया पोजिशनल शॉर्ट भी आप क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ, पोजिशनल शॉर्ट, ठीक है, जब तक 850 के नीचे। अब आते हैं Banknifty पे। Banknifty ने दोस्त, दोस्तों इसने भी इस चैनल का ब्रेकडाउन दिया, ठीक है, इसने भी इस चैनल का ब्रेकडाउन दिया। तो इसका एक टारगेट बनता है 45,800 के आसपास और 45,500 के आसपास। इसके ये दो टारगेट बनते हैं इस फ्राइडे तक, मतलब आज क्या है Wednesday, 2 दिन बाकी हैं इस फ्राइडे तक, ठीक है। और एसएल होना चाहिए 46,500, मतलब वही है जो मैंने आपके साथ शेयर किया था कि 46,500 के नीचे इसका जो ये वाला बॉक्स है ना, ये वाला बॉक्स पूरा का पूरा टारगेट ओपन कर देता है, ये वाला बॉक्स, ठीक है। अब इसमें बीच बीच में कहाँ 45,800, 45,500 और एक 45,100 के आसपास, ठीक है। ये अल्टीमेटली टारगेट is 44,600 के आसपास। अल्टीमेटली कोई क्लोजिंग 46,500 के ऊपर नहीं आनी चाहिए, है ना। वो बीच बीच में जंप लेने वाले स्पीड ब्रेकर जो है वो ये 45,800, 45,500 से 600 के बीच, देन 45,050 से लेके 45,150 के बीच। बट इस ये अगर 46,500 के नीचे रहता है, 46,500 के नीचे रहता है, तो भैया ये घोड़ा नीचे का ही है, ठीक है, ये घोड़ा फिर नीचे का ही है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो में पोस्ट करता हूँ।